Hello everyone, welcome to UGC NET Super Coaching. I am Shubham Tiwari, your mentor for Commerce and Management. और बात करेंगे बहुत ही आज इंपॉर्टेंट सेशन की। तो सारे लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, नायरा, मनीषा, रविंद्र, देवा ज्योति, रजनी एंड सभी लोगों को good morning, very very good morning. कैसे हो आप लोग, कैसा रहा आप लोगों का संडे? एंड आई बिलीव कि सभी आ, सब कुछ आपकी वीडियो ऑडियो मेरी जो है वो क्लियर आ रही होगी। एक बार जल्दी से कंफर्म कर दीजिएगा, ठीक है। Good morning to everyone. अब यहाँ ध्यान रखिए, ये हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, टेलीग्राम का ग्रुप है, तो यहाँ से हमको आप ज्वाइन कर सकते हो, क्लियर। चलिए, हमें आप ज्वाइन करके आप इसका पीडीएफ बिल्कुल ले सकते हो एकदम फ्री, राइट। चलिए, तो टेलीग्राम में हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिंक भी दिए गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारी जो फ्री क्लासेस टाइमिंग है वो 11 बजे होने वाला है, रेगुलर यूट्यूब के ऊपर रेगुलर होता है। एंड जो सैटरडे संडे हमारी मैराथन के लिए रिजर्व है, जो हमने अभी भी सैटरडे को क्लास ली थी वो पूरी बिजनेस फाइनेंस के ऊपर ली थी, राइट। और 12 बजे जो है Monday, Tuesday, Wednesday and Friday को हमारी टेक्स्ट बुक एप्लीकेशन के ऊपर मास्टर क्लास आती है, बिल्कुल भी देखना मत भूलिएगा उसको। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बहुत ही बेसिक के साथ। तो आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों के साथ ये रहा, आपको बताने की कोशिश करना है कि identify the correct sequence of internationalisation in increasing order. ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपके UGC NET exam में, ठीक है। तो आपको करेक्ट सीक्वेंस बताना है इंटरनेशनलाइजेशन का। आपके ऑप्शंस है domestic company, international company, multinational company, global company, transitional corporation. Similarly B option ये बोला जा रहा है domestic company, international company, global company, transitional corporation and multinational company. Similarly domestic company, international company, transitional corporation, multinational company and global company. And जो डी पार्ट है domestic, transitional, multinational company and global international company. जल्दी से बता देना है आप लोगों को, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपके UGC NET exam में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। सभी लोग प्लीज चैनल पे नए हो, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और एक खास बात यह है आप लोगों के लिए कि कल से मैं यूनिट टू स्टार्ट कर रहा हूं, उसकी रिवीजन को स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। तो कल मजा आने वाला है, मैं यूनिट वाइज रिवीजन करने वाले हैं, राइट। चलिए सभी लोग प्लीज वीडियो को जरूर मेरे दोस्त लाइक कर दीजिएगा। और सारे लोग बता रहे हैं यहाँ पे ए पार्ट। चलिए काफी लोगों का जो जवाब है वो ए है, ठीक है। देख लेते हैं इस, इस सही क्वेश्चन का सही जवाब देख लेते हैं। चलें, तो आपका जो सही जवाब है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वो बिल्कुल ए पार्ट है। मैंने बताया था आप लोगों को कि जब इंटरनेशनलाइजेशन की बात करेंगे हम तो सबसे अगर यहाँ पे हम सीक्वेंस में अरेंज कर रहे हैं, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। अब इंक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब क्या है कि सबसे छोटे से सबसे बड़ा, ठीक है। तो सबसे छोटा क्या होता है हमारा? डोमेस्टिक कंपनी, राइट। उसके बाद इंटरनेशनल की ओर मूव करते हैं, इंटरनेशनल से हम मल्टीनेशनल कंपनी बन जाते हैं, मल्टीनेशनल से आपकी जो पहचान होती है, आइडेंटिफिकेशन होती है, वो ग्लोबल लेवल की हो जाती है, एंड और लास्ट में हो जाता है आप, आप हो जाते हो ट्रांजिशनल कॉर्पोरेशन या ट्रांजिशनल कंपनी, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ध्यान रखिएगा। अगर इसका पीडीएफ चाहिए आपको प्लीज मेरे साथ जुड़ जाइएगा, मैं पीडीएफ तुरंत सेंड कर देता हूं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। देखें, आपको बताना है सेकंड क्वेश्चन का, ये बोला जा रहा है कि it is also referred to as multinational, these companies are usually registered in all countries they operate in, clear, and hold large amount of revenue generating asset. Some well-known example include Coca-Cola, Apple, McD and Nike. तो आपको बताना है किस कंपनी के बारे में बात करी जा रही है। आपके ऑप्शंस हैं transitional corporation, multinational company, global company and international company. तो इसको अगर आप हिंदी में देखिएगा तो इन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनी भी कहा जाता है एंड ये कंपनियां आमतौर पर उन सभी देशों में पंजीकृत होती हैं जहां वे काम करती हैं और बड़ी मात्रा में राजस्व पैदा करने वाली संपत्ति रखती हैं। जल्दी से सही से ऑप्शन बताना है, ध्यान रखिएगा। मैंने ये सारा अपने स्टूडेंट्स को कराया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आपकी जो क्लासेज होती है सभी लोगों को पता है, ग्यारह बजे मैं रेगुलर यूट्यूब पे मिलता हूं, सैटरडे संडे, जैसा कि अभी सैटरडे बीता था और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने किए थे, ठीक है। चलिए सभी लोगों के जवाब आना शुरू हो गए हैं। सी काफी लोग बता रहे हैं, देख लेते हैं क्या सही जवाब होने वाला है। और सही जवाब की अगर बात करें हम तो इसका जो सही जवाब है वो ए है। ए मतलब हम ट्रांजिशनल कॉर्पोरेशन की बात कर रहे हैं। ए आपका सही जवाब है, सी आपका कभी भी नहीं होगा। ग्लोबल कंपनी से भी जब ऊपर जाइएगा ना तो आता है ट्रांजिशनल कंपनी, ठीक है, आता है आपका ट्रांजिशनल कंपनी, ध्यान रखिएगा। और ट्रांजिशनल कंपनी जो होते हैं वो जनरली इस बेसिस पे डिफाइन किए जाते हैं भाई कि वो रेवेन्यू जनरेटिंग असेट वाले कंपनी होते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। मैंने खुद से, जैसे मैंने बताता हूं ना बीरू सहस्त्रबुद्धे थ्री इडियट वाला, वैसे ही मैंने क्वेश्चन सेट किया है मेरे दोस्त। क्लियर, ऑल आउट हो गया प्रीति, ठीक है। चलिए तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे मित्र, सभी लोग वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा मेरे भाई। देखो काफी लोग बैठे हुए हो आप, है ना, वीडियो कोई लाइक नहीं कर रहा है, वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिए सबसे पहले तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Third question, a person who assumes his or her home country is superior compared to the rest of the world falls under this orientation. Similarly, uh, this orientation means company personnel see only similarities in market and assume that the products and practice that succeeded in the home country will, due to their demonstrated superiority, Be successful anywhere, this orientation is called. अगर आप ईपीआरजी फ्रेमवर्क पढ़े होगे, है ना, तो ये क्वेश्चन आराम से आप जवाब दे सकते हो, इस क्वेश्चन का सही जवाब दे सकते हो। आपके ऑप्शन जो है polycentric orientation, regiocentric orientation, ethnocentric orientation and geocentric orientation. चलिए सभी लोग बताएंगे। काफी लोग आराधना, नायरा, सबजराज, निकमिक, मनीषा, सोनिया, सबजराब। चलिए सी बताया जा रहा है। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, मैं ये पूछना चाह रहा था कि अकाउंटिंग जो स्टैंडर्ड्स होते हैं ना वो बार-बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो किसी को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अगर याद नहीं होता है तो वो प्लीज हमें बता दीजिएगा कि सर एक ट्रिक बनाइए आप, तो कि जिसकी वजह से हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है याद कर सके, क्योंकि बार-बार पूछा जाता है, राइट। तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे करेक्ट जो आंसर है वो सी बताया जा रहा है। यहाँ पे जो करेक्ट आपका ऑप्शन है वो थर्टी है, सॉरी सी है, बिल्कुल है ना, बिल्कुल सी है। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन है एथनोसेंट्रिक ओरिएंटेशन भी है। चलिए काफी लोग बोल रहे हैं कि सर मुझे नहीं होता। चलिए बिल्कुल मैं एक video बना के डालूंगा, ठीक है, और video में बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से मैं एकदम trick wise, clear, trick wise आपको वो समझा दूंगा, तो कभी भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आप चाहे मैनेजमेंट का एग्जाम दे रहे हो चाहे कॉमर्स का, दोनों में मैच ऑफ द फॉलोइंग में कभी कभार पूछ लिया जाता है। सिमिलरली चाहे आप सेट के एग्जाम दो, चाहे किसी भी लेवल का, इस लेवल का एग्जाम दो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जरूर पूछे जाते हैं। मैं वो आपको एकदम ट्रिक वाइज बना के दे दूंगा, आप याद कर लेना, ठीक है, देख लेना जरूर। चलिए तो यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे पहला लाइन पढ़िएगा आप कि हु अज्यूम्स हिज और हम होम कंट्री इज सुपीरियर। अगर हम होम कंट्री के सुपीरियर मानते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, तो हमारी एथनोसेंट्रिक ओरिएंटेशन वही से आ जाता है, बाकी पढ़ने का जरूरत ही नहीं है, ठीक है। मतलब एथनोसेंट्रिक मतलब क्या होता है, जातीय, मतलब ओरिजिन, क्लियर। चलिए टैक्स के भी, अब रजनी क्या है ना, धीरे धीरे जैसे जैसे हम यूनिट वाइज रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है, तो एक ही बार तो नहीं हो जाता ना बाबू। देखो क्या होगा कि हम पहले स्टार्ट करेंगे यूनिट वन, यूनिट वन आज हमारा खत्म हो जाएगा, ठीक है, फिर यूनिट टू, यूनिट थ्री, यूनिट फोर, ऐसे हम स्टार्ट करेंगे, सब कुछ हो जाएगा, डोंट वरी, क्लियर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फीचर्स ऑफ जियोसेंट्रिक ओरिएंटेशन। आपको बताने हैं जियोसेंट्रिक ओरिएंटेशन के फीचर्स। आपके जो चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, the entire world is treated like a country, ठीक है। Similarly select employees from the entire globe, third है operate with a limited number of subsidiaries, and चौथा है आपका coordination of activities at headquarters and subsidiaries. आपको बताने हैं भूकेंद्रित अभिमुखीकरण की विशेषताएं, आपके जियोसेंट्रिक ओरिएंटेशन के बताने हैं, ठीक है, क्या क्या फीचर होता है, जल्दी से बताइए, जल्दी से आप लोग बताएंगे, ठीक है।
सारी यूनिट यूट्यूब पे मैं पढ़ाऊंगा, बिल्कुल पढ़ाऊंगा, ठीक है योगिता, डोंट वरी। चलिए सौरभ भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सभी लोग वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा, क्लियर। चलिए काफी लोग बी बता रहे हैं, बी सारे लोग बी बता रहे हैं, वेरी गुड, है ना। बिल्कुल Aradhana, management students can also understand, sorry attend, क्योंकि ये यूनिट नंबर वन है जिसका नाम है business environment, and business environment उधर भी आपको देखने को मिलता है मैनेजमेंट के अंदर भी, राइट। चलिए तो देख लेते हैं सही जवाब, सब, सभी लोग यहाँ पे बी जवाब दे रहे हैं, काफी लोगों ने ए भी दिया है, ठीक है। चलिए अगर हम बात करें देखो जियोसेंट्रिक ओरिएंटेशन की, तो जियोसेंट्रिक ओरिएंटेशन में हम मानते ये हैं कि entirely world is treated like a country, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है। दूसरी बात, select employees from the entire globe, हम एम्प्लॉयज कैसे चूज करते हैं, हम ये मानते हैं कि सारे ग्लोब से हमें एम्प्लॉय को चूज करना है, राइट, सेलेक्ट करना है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है आपका operate with limited number of subsidiary, ये लिमिटेड जो वर्ड दे दिया गया है ना, थोड़ा सा ये गलत हो गया है, लिमिटेड नहीं होगा, चूंकि आप जियोसेंट्रिक पढ़ रहे हो तो जियोसेंट्रिक में तो लिमिटेड आना ही नहीं चाहिए, ये गलत हो गया आपका। एंड ये जो चौथा है आपका coordination of activities at headquarter and subsidiaries, अब देखो यहाँ पे दिया गया है सब्सिडियरीज, ये गलत बात है, ये गलत लिखा हुआ है, सब्सिडियरीज नहीं बल्कि हम जो एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करने की बात कर रहे हैं वो केवल हेडक्वार्टर से कर रहे हैं। तो आपका जो ऊपर का वन एंड सेकंड है वो आपका सही है, जिसका सही जवाब है वन एंड टू, तो जिसके भी बी जवाब है बिल्कुल सही है भाई, मजा आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, पांचवा number. It is one of the best known models of how firms set about the internationalization process. Similarly, it presents a sequential approach, uh, approach meaning that the assume there is a lack of knowledge of the foreign market, which is detrimental to internationalization, and this model is known as. आपको ये बताना है कि यह सबसे प्रसिद्ध मॉडलों में से एक है एंड कंपनियां अंतरराष्ट्रीय प्रक्रिया को कैसे निर्धारित करती हैं। यह एक अनुक्रमिक दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है जिसका अर्थ है कि फर्म क्रमिक रूप से अंतरराष्ट्रीयकरण करती हैं, ठीक है। एंड मॉडल मानता है कि विदेशी बाजार के बारे में ज्ञान की कमी है जो अंतरराष्ट्रीयकरण के लिए हानिकारक है। एंड इस मॉडल को किस नाम से जाना जाता है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस है transaction cost approach, Dunning eclectic approach, the network approach and Uppsala internationalization model. चलिए जल्दी से बताने की कोशिश करिए इसका सही जवाब सा, सारे लोग, और वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा मेरे भाई। मेरे जो क्लास है, है ना, वो इसी टाइम आपको रेगुलर मिलेगा, ध्यान रखिएगा।
देखो मैं संडे को क्लास नहीं लेता हूं जनरली, और संडे के को क्लास लेने का मतलब नहीं है, है ना, मतलब ये है कि अगर मैं नहीं लेता हूं, अगर कोई अगर रूटीन सबसे बढ़िया फॉलो कर रहे हो आप लोग ना, तो अगर पढ़ रहे हो मंडे टू सैटरडे आप भी पढ़ो, अगर मेरी बात मानो तो एक दिन अपने लिए जरूर छोड़ा करो, ठीक है। जैसे संडे जनरली आता है छुट्टी का दिन, तो संडे आप अपने लिए भी छोड़ा करो। उस दिन में हमें मूवी देखना है, खेलना कूदना है, जो भी बाहर जाना है, घूमना फिरना है, लेकिन Sunday is yours, Sunday should be yours, ठीक है। संडे आपकी होनी चाहिए, ना कि मैं भी उस दिन क्लास ले रहा हूं आप भी क्लास ले रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? आप इस छह दिन जो पढ़ोगे, ठीक है, शुक्रवार तक आप पूरा पढ़ो और सैटरडे को टेस्ट जरूर दो। ये की होती है UGC NET jrf का। आपको ये नहीं कि हम पूरा पढ़ रहे हैं, और जो बिगनर्स भी हैं स्टार्ट कर रहे हैं शुरू शुरू, देखो बताते हैं क्या होता है ना कि जोश होता है, है ना, जोश होता है शुरू शुरू कि भैया हम पढ़ लेंगे, ये सात घंटे पढ़ लेंगे, आठ घंटे पढ़ लेंगे। जब भी अगर आप बिगनर्स हो और आप अगर एक प्रॉपर रूटीन बनाना चाहते हो तो ध्यान रखिए कि पढ़ना जब चाहते हो ना, पढ़ना स्टार्ट करोगे तो आप आधे घंटे से स्टार्ट करो, ठीक है, आधे घंटे से स्टार्ट करो कि सबसे पहले सिटिंग की हैबिट डालो, आधे घंटे होगा, फिर एक घंटे होगा, दो घंटे होगा, तीन घंटे होगा, लेकिन स्टार्ट बहुत कम से करना है आपको, ठीक है। तो ऐसे आपको स्टार्ट करना है, ध्यान रखिएगा। चलिए, सारे लोगों ने बता दिया है डी पार्ट, इसका जो सही जवाब है वो बिल्कुल आपका डी पार्ट है, उपसाला इंटरनेशनलाइजेशन मॉडल है। ये सेकंड जो ऑप्शन आ रहा है वो गलत है, हम डी पार्ट की बात कर रहे हैं, उपसाला इंटरनेशनलाइजेशन मॉडल की बात कर रहे हैं। चलिए अब ध्यान रखिएगा, उपसाला इंटरनेशनल नेशनलाइजेशन मॉडल की अगर बात करें तो यही मानते हैं कि भैया आपका यह मॉडल यह बताता है कि डोमेस्टिक मार्केट में उपसाला मॉडल को तो बहुत सारा अनुभव है, लेकिन फॉरेन मार्केट में कैसे एंटर करना है उसका अनुभव बिल्कुल इस मॉडल के पास नहीं है। तो ये बताया जाता है कि आप धीरे-धीरे एक सीक्वेंस को अप्रोच करिए, सीक्वेंस अपनाइए और धीरे-धीरे आप मार्केट में एंटर करिए। क्लियर? तो इसका जो सही जवाब है वो उपसाला मॉडल ऑफ इंटरनेशनलाइजेशन है। मैंने इसके रिगार्डिंग शॉर्ट्स भी बनाया था, आप जरूर देखिएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। एंड जो नेक्स्ट मॉडल, अ, क्वेश्चन है आपके लिए ये रहा, the Uppsala model was given by. अब ये जो उपसाला मॉडल है किसके द्वारा दिया गया था, आपको बताने हैं। Coase, Johansen and Wiedersheim, Franklin, Frankfurt and Dean Stopes. चलिए बताइए। देखिए मैंने जो आपको बताया है ना कि आपको कैसे पढ़नी चाहिए, वो अपनाइएगा जरूर। अगर आपको पढ़ना है, फ्रूटफुल पढ़ना है एकदम, ठीक है। चलिए बताना है आपको सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन जो है क्या सही जवाब होगा इसका। क्लियर? चलिए मोनिका, लेट मत करिए आप लोग प्लीज, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ठीक है, ये रिक्वेस्ट है कि 11 बजे बिल्कुल मेरी क्लास में बन जाइए। आपको मैं बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराता हूं, टेक्निकल क्वेश्चन भी कराता हूं जो आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा UGC NET exam में। अगर शुरू से बन जाइएगा, ध्यान रखिएगा। आप यहाँ, मैं पिछली बार मैनेजमेंट पढ़ा रहा था, यहाँ पे हमारे एक स्टूडेंट है आराधना, ठीक है, आराधना ने भी मेरी क्लासेस को प्रॉपर फॉलो किया था, उनसे आप पूछ सकते हो कि रिजल्ट क्या रहा उनका, ठीक है। तो अगर आप प्रॉपर मेरी क्लास को देखते रहिएगा तो आप आराम से नेट jrf तो क्वालिफाई कर लीजिएगा, ये गारंटी है। क्लियर? चलिए सी काफी लोग बता रहे हैं, थोड़ा जवाब बदलने की भी कोशिश करो भाई। सी सभी लोग बता रहे हो, सारे लोग सी बता रहे हैं। चलिए जवाब बदलने की भी कोशिश करिए एक बार। चलिए एक मौका और देते हैं, जाओ जी लो अपनी जिंदगी, एक मौका और देते हैं भाई। उपसाला मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? चलिए बताइए, शुरू से एक बार फिर से स्टार्ट करिए। उपसाला मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? चलिए आमीना का ऑप्शन बी आया है, एनीवन एल्स? और कोई? चलिए Naira B, Ravindra A, Yogita B, Akhilesh B. चलिए अच्छा, नायरा ने फाइनल कर दिया बी, चलो वेरी गुड। हमने मौका दिया तो आप लोगों ने सही चौका मार दिया भाई। क्लियर? इसका जो सही जवाब है वो बी है, जॉनसन एंड वाइडरसेम। क्लियर? ये इसका सही जवाब है, ठीक है। बाकी ये दोनों जो नाम है ना, मैं जब क्वेश्चन सेट कर रहा था तो अपने आप से रख लिया। फ्रैंकफर्ट वैसे एक कोई कंट्री का नाम है, क्लियर? तो ये ध्यान रखिएगा, ये मैंने खुद से ही रख लिया, मेरे मन में जो भी आया था ना वो मैंने रख दिया था नाम, ठीक है। चलो सोनिया ने भी तुक्का मारा है, वेरी गुड सोनिया। चलिए तो कोई बात नहीं, आपके ये क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट जवाब जो है वो बी है, राइट। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। चले बताएंगे, as per Dunning eclectic approach company should internationalize only when all three of the following conditions are met. तो आपको बताने हैं कि ये क्या कंडीशंस होते हैं, राइट। छह आपके कंडीशन दिए गए हैं, ownership advantage, location advantage, internationalization advantage, technological advantage, labour advantage and raw material advantage. Clear? चलिए आपको बताने हैं यहाँ पे सही जवाब, ठीक है। One two three four five six, one three five and two four six. चलें बताइए जल्दी से सही जवाब क्या होने वाला है। और वीडियो पे प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा मेरे भाई मेरे दोस्त, आपसे रिक्वेस्ट है, राइट। चलिए ए और बी में सारे लोग फंसे हुए हैं यहाँ पे। देखो क्वेश्चन मैंने सुबह सुबह ही उठ के बनाया था, तो क्वेश्चन बहुत आपको अच्छे अच्छे देखने को मिलेंगे, राइट। चलो आराधना ने इस क्वेश्चन को के, जो ट्रिक है ना उसको पकड़ लिया है, ओएलआई मॉडल। चलो तो यहाँ पे सारे लोग बी बता रहे हैं, बी क्या है 4 5 6, ए भी काफी लोगों का जवाब आया है, ठीक है। चलिए देख के, देखने की कोशिश करते हैं इसके सही जवाब को। देखो जो लोग भी बोल, जैसे आराधना ने बोला है सर ओ एल आई मॉडल, ठीक है, तो ओ एल आई मॉडल क्या है, ओ फोर हो गया हमारा ownership, clear, and L four हो गया आपका लोकेशन, एंड आई फोर हो गया आपका इंटरनेशनलाइजेशन। तो इस, इसका जो सही जवाब बन जाएगा वो ए पार्ट बन जाएगा, जिसका नाम है 1 2 एंड 3, ठीक है, 1 2 एंड 3। इसका जो सही जवाब है ownership advantage, location advantage and internationalisation advantage, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, अगर आप डनिंग एक्लेक्टिक अप्रोच पढ़ते हो तो इस अप्रोच में यही बताया जाता है कि एक कंपनी अपने आप को इंटरनेशनलाइज लेवल पे ले जा सकती है जब ये तीनों जो सिचुएशन है वो फुलफिल कर सके, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब है वो आपका फर्स्ट पार्ट है, ध्यान रखिएगा 1 2 एंड 3, राइट। चलिए साहब जरा वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट का, शुरू करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Uh, within the EPRG framework, a global marketer who orients a marketing strategy to the European Union exhibits, uh, which kind of orientation? आपको बताना है EPRG ढांचे के भीतर एक वैश्विक विपणनकर्ता जो अपनी विपणन रणनीति को यूरोपीय संघ की ओर उन्मुख करता है तो वो क्या कहलाता है, ठीक है। आपके ऑप्शन है एथनोसेंट्रिक, रेजियोसेंट्रिक, पॉलीसेंट्रिक एंड जियोसेंट्रिक। चलिए बताएंगे आप लोग सभी लोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करिए। ईपीआरजी फ्रेमवर्क से फिर से हमारे पास क्वेश्चन आया है। एथनोसेंट्रिक आपके ऑप्शन है, रेजियोसेंट्रिक, पॉलीसेंट्रिक एंड जियोसेंट्रिक। चलिए भाई, नायरा तो आज लगता है कि कल जो इंडिया ने मैच हारा है, है ना, अच्छा ठीक है, कल पता है ना आप लोगों को इंडिया जो अंडर 19 वर्ल्ड कप था वो भी हार गया ऑस्ट्रेलिया से, तो ये दुख खत्म ही नहीं हो रहा है, ठीक है। हम लोग फाइनल में आके हमें हार का सामना करना पड़ रहा है। चलिए चलिए तो इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बी पार्ट। हम बात कर रहे हैं रेजियोसेंट्रिक की, है ना, रेजियोसेंट्रिक की रीजन वाइज हम बात करते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो आ, इसका कीवर्ड है ना वो आपका यूरोपियन यूनियन है, and European Union is a particular region. तो रीजन में हम अपने सिमिलरिटीज की बात करते हैं तो वही रीजन रीजनोसेंट्रिक कहलाता है, ठीक है, सही जवाब है। मोनिका ने क्या बोला है, सर ये आपने पेड में नहीं करवाया है। बिल्कुल करवाया है, बिल्कुल करवाया है मोनिका, है ना, चाहे आप किसी से भी पूछ सकते हो, ठीक है। तो रिजियोसेंट्रिक इसका सही जवाब है, सही जवाब है। और उसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the most common route for investment by multinational companies, ठीक है, आपको बताने हैं the most common route for investment by multinational companies in countries around the world is to. चलिए बताएंगे आप, set up new factories by existing local companies, form partnership with local companies and more than one of the above. आपको बताने हैं कि दुनिया भर के देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे आम मार्ग है, मोस्ट कॉमन मार्ग, मोस्ट कॉमन रूट, राइट। चलिए आपके चार ऑप्शन है, नए कारखाने स्थापित करें, मौजूदा स्थानीय कंपनी को खरीदे एंड स्थानीय कंपनियों के साथ साझेदारी बनाएं एंड उपरोक्त में से एक से अधिक। चलिए बताइए, मुझे पता है आप लोग क्या जवाब दोगे इस क्वेश्चन का। काफी लोग बी देंगे, काफी लोग सी देंगे, ठीक है। और मैं ये भी बताऊंगा क्यों बी लोग दे रहे हैं, क्यों सी दे रहे हैं, ठीक है। फिर मैं प्रॉपर एक्सप्लेन कर दूंगा इस क्वेश्चन को, ध्यान से समझ जाइएगा आप लोग, ठीक है। चलें, अच्छा डी भी आंसर आ रहा है, बी भी आंसर आ रहा है। चलिए डी काफी कम आ रहा है, है ना, डी दो लोगों ने दिया है, बी एंड सी वाले ज्यादा लोग हैं, ठीक है। अच्छा नायरा को दोनों लग रहा है, बी एंड सी दोनों। ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है आपके एग्जाम के अंदर, ठीक है। चलिए बताइएगा, more than one of the above. चले तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब अगर डिस्कस करें हम, तो सही जवाब आपका सेकंड है। हम बात कर रहे हैं बाय एग्जिस्टिंग लोकल कंपनीज, हम इसकी बात कर रहे हैं सेकंड वाले की, ठीक है, सेकंड वाले की बात कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे आप लोगों ने बी क्यों बताया है, बी इसलिए बताया है कि ये क्वेश्चन पहले मैंने कराया था, इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी कराया है, तो जो पहले देखा था जिसने भी क्लास को, वो सही जवाब दिया है बी, ठीक है। पहले जिसने नहीं दिया देखा था वो जवाब दिया है C part, clear, C part दिया है कि form partnership with local companies. अब ध्यान रखिए कि थर्ड का, थर्ड तो कभी भी नहीं होगा इस क्वेश्चन में, पूछा क्या जा रहा है, है ना, ध्यान रखिएगा पूछा क्या जा रहा है इस क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन में कि the most common route of investment by multinational companies. अब बात करी जा रही है मल्टीनेशनल कंपनीज। हमारी अगर इंटरनेशनल कंपनीज यहाँ पे होती ना, अगर यहाँ पे इंटरनेशनल कंपनीज होती तो आपके ती, तीसरा ऑप्शन हो जाता, ठीक है। अब चूंकि मल्टी मल्टीनेशनल कंपनीज के बारे में बात हो रही है तो मल्टीनेशनल कंपनीज अगर है तो आपको ये मान सकते हैं बहुत ज्यादा फंड है, इसके जो इकोनॉमीज ऑफ स्केल है एक्सपेंड है, ऑलरेडी इकोनॉमीज ऑफ स्केल में ये ऑपरेट कर रहा है। तो अगर लोकल कंपनीज की बात करें तो लोकल कंपनीज को ये मल्टीनेशनल खरीद सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट खरीद सकते हैं। अब ये नहीं होगा कि हम मल्टीनेशनल ही होके आप पार्टनरशिप ज्वाइन कर रहे हो, पार्टनरशिप फॉर्म कर रहे हो लोकल कंपनीज के अंदर, ठीक है। तो लोकल कंपनीज के अंदर जो मल्टीनेशनल कंपनी है कभी भी पार्टनरशिप नहीं करेंगी, बल्कि उनको खरीद लेंगी। समझ में आया ना? तो आपका जो सही जवाब है यहाँ पे सेकंड है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर यही क्वेश्चन होता मल्टीनेशनल कंपनी के जगह आपका इंटरनेशनल कंपनी, तो आपका तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाता। ये क्वेश्चन मैं इसीलिए बार-बार कराता हूं कि ताकि आपके दिमाग में बस जाए, ठीक है, बस जाए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, first mover advantage suggest that. अब यहां पे बताना है आपको प्रथम प्रस्तावक लाभ से पता चलता है। क्लियर? बताएंगे। Uh, pioneering businesses are able to obtain higher profit and other benefit as the consequences of early market entry. B. First mover firms expand more rapidly in international markets than late mover in international market. C. Competing multinational firms enter an important market when a market is growing very fast. And D. Multinational firm with first mover advantages have greater strategic incentives for investing in technical innovation than late movers. जल्दी से बताइए। आदित्य क्या पूछ रहे हैं, सर जो मल्टीनेशनल कंपनी अपनी फैक्ट्री सेटअप नहीं करती क्या? फैक्ट्री अपनी बिल्कुल सेटअप करती हैं, लेकिन अगर कहीं मान लो दूसरे देश में है तो वो जनरली लोकल वेंडर को आप खरीद ही लेती हैं, है ना, लोकल वेंडर को वो खरीदना प्रेफर करती हैं ज्यादा, तो ये ध्यान रखिएगा मल्टीनेशनल में। क्लियर? चलिए, तो 10 क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन है, टेंथ के सारे लोग ए बता रहे हैं फर्स्ट मूवर एडवांटेज। चलिए इस क्वेश्चन को भी डिस्कस करेंगे, फर्स्ट मूवर एडवांटेज होता क्या है, राइट।
प्रेफरेंस की बात करेंगे अगर आदित्य, तो अगर मल्टीनेशनल कंपनी है तो वो ज्यादा हेडेक नहीं लेना चाहते, है ना, वो डायरेक्ट खरीद ही लेते हैं। अब पार्टनरशिप करोगे तो पार्टनरशिप में क्या होगा, उनके भी कुछ प्रोविजन मानने पड़ जाएँगे, हमारे भी कुछ प्रोविजन मानने पड़ जाएँगे, हमने एक स्टैंडर्ड्स बनाया होगा चूँकि हम मल्टीनेशनल कंपनी है, ठीक है, समझ रहे हो, तो इसीलिए वो खरीदना ही प्रेफर करते हैं, being a multinational corporation, right. चलिए यहाँ पे इस क्वेश्चन का सारे लोग ये जवाब दे रहे हैं, सभी का जो जवाब है वो सही है। फर्स्ट मूवर एडवांटेज का मतलब यही होता है कि pioneering businesses are able to obtain higher profit and other benefit as the consequences of early market entry. बिल्कुल सही जवाब है। इसका जो सबसे सही एग्जांपल मैं बताऊँ ना, तो आपने पढ़ा होगा प्राइस स्कीमिंग, ठीक है, प्राइस स्कीमिंग जो पढ़ा होगा इसका सही, सबसे सही जवाब है। और प्राइस स्कीमिंग में एप्पल का जो आईफोन है उसकी बात कर सकते हो आप कि सबसे पहले वो मार्केट में एंट्री करता है, उसका न्यू प्रोडक्ट, वहाँ से जो प्रॉफिट जो है, जो पैसे हैं वो निचोड़ लिए जाते हैं, तो वो सेकंड डिग्री में आ जाता है, सेकंड लेवल पे आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि अभी आईफोन, अ, 15 चल रहा है, ठीक है, तो 15 में आप देखिएगा कि 80,000 तक आपको मोबाइल देखने को मिल जाएगा। लेकिन फिर जो 14 वाला होगा ना, आईफोन 14 की सीरीज होगी, उसकी रेट कुछ कम हो गई होंगी। तो अभी जो मार्केट की जो सरप्लस है, निचोड़ कौन रहा है, आईफोन 15, लेकिन जो सेकंड लेवल पे कौन आ गया है, 14। क्लियर, ये सबसे अच्छा जवाब है इस क्वेश्चन का, ध्यान रखिएगा। क्लियर, चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, a born global firm is a firm that, बताने हैं बॉर्न ग्लोबल फर्म किसको हम बोलेंगे। Develop international new venture from its birth by using outsourcing from foreign location in multiple countries. B है आपके overcome psychic distance and the liability of foreignness by investing in foreign locations in multiple countries. C ignore the challenges of psychic distance and the liability of foreignness when planning its expansion to foreign location in multiple countries. And D है आपका from its birth seeks competitive advantage by using resources from different countries and by selling its product in multiple countries. ध्यान रखिएगा, जिन्होंने भी टेस्टबुक एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है वो डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अभी यूट्यूब के बाद जो 12 बजे मेरी क्लास होगी ना, वो आपकी मास्टर क्लास होगी, ठीक है। मास्टर क्लास में हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को सीखते रहते हैं, तो मास्टर क्लास के लिए ध्यान रखिएगा, आपको टेस्टबुक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, वहाँ से आप मास्टर क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। क्लियर। चलिए सभी लोग डी बता रहे हैं, काफी लोगों ने डी बताया है, ए भी बताया है इस क्वेश्चन का जवाब।
चलिए, तो यहाँ पे डी बताया जा रहा है काफी लोगों द्वारा, ठीक है, और आई बिलीव कि आपके ऑप्शन जो है सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब बिल्कुल डी है। यहाँ अगर ए और डी में देखिएगा, काफी लोगों ने ए भी जवाब दिया था, तो यहाँ पे ए में देखिए, ए में बोला जा रहा है develop international new venture from its birth, यहाँ तक तो सही है, लेकिन यहाँ पे आउटसोर्सिंग की बात करी गई है, ये आउटसोर्सिंग बिल्कुल मतलब सही जवाब नहीं है, ठीक है। अगर डी की बात करें तो डी में क्या है, from its birth seeks competitive advantage by using resources from different countries and by selling its product to multiple countries, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, बर्थ तो होगा, अगर हम बॉर्न ग्लोबल की बात कर रहे हैं तो बर्थ तो होगा, लेकिन जो रिसोर्सेज की बात आएगी ना वो अक्वायर की जाएगी डिफरेंट कंट्रीज से। सिमिलरली अब उस रिसोर्सेज से हमने प्रोडक्ट बना के डिफरेंट कंट्रीज में भी बेच देना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हम आउटसोर्स नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा इसके अंदर, तो इसीलिए करेक्ट जो पहला ऑप्शन है वो गलत हो गया है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, बारह नंबर। चलिए बताइएगा, दो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है। स्टेटमेंट uh, पहला बोला जा रहा है the founder of the various theories of the modern country based approach were mainly concerned with the fact that priority should be increase the wealth of one's own nation. They were mainly of the view that the focus should be on economic growth on a priority basis. आपके स्टेटमेंट सेकंड है, the classical theory majorly come came up after the rising popularity of multinational companies and address the needs of companies. तो आपको बताने हैं, दो स्टेटमेंट हैं एंड कोड के अकॉर्डिंग बताने हैं, सही ऑप्शन बताने हैं। Both statement are correct, both are incorrect, statement one is correct and second is incorrect, and D statement one is incorrect and second is correct. चलिए बताने की कोशिश करिएगा इसका सही जवाब क्या होगा, ठीक है। चलिए बताइएगा। देखो ये मैंने इसलिए जानबूझ के क्वेश्चन डाला है, काफी लोग फंसे भी हुए हैं, हालांकि ये मैंने जानबूझ के इसलिए भी क्वेश्चन डाला था कि आप लोग इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी के मेजरली वो पार्ट पढ़ते हो, जैसे हमारा प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की थ्योरी हो गई है ना, आपको एब्सोल्यूट एडवांटेज की थ्योरी हो गई, लेकिन क्यों ये थ्योरी दिया गया उसके पीछे का रीजन कोई नहीं जल्दी जानता है, ठीक है, इसीलिए इस क्वेश्चन को देने का यही मेन रीजन है। सिमिलरली हम जब बात करते हैं, एक एग्जांपल देते हैं आपको कि हम जब बात करते हैं कि जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी होती है, क्वालिटेटिव टेक्निक्स क्या होती है, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स क्या होती है, तो वो कोई नहीं जानता है कि क्या होती है एक्चुअली टेक्निक्स, लेकिन ये सब बता पाएगा कि सर क्वांटिटेटिव टेक्निक्स में एसएलआर आता है, सीआरआर आता है, बैंक रेट्स आते हैं, ये जरूर आप लोग बता दोगे। क्या आप लोग ये बता सकते हो क्या कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव टेक्निक में क्या डिफरेंस है? एनीवन?
एनीवन, क्या आप लोग ये बता सकते हो मेरे भाई कि क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव में क्या डिफरेंस है? अगर कोई बता पाए तो जल्दी से बताइए, क्या मैं सही बोल रहा हूं कि नहीं बोल रहा हूं? चलिए, इसका जो सही जवाब है काफी लोगों ने ए दिया है, ठीक है। एनीवन एल्स जो इस क्वेश्चन का सही जवाब दे दे, वीडियो को प्लीज मेरे भाई लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजिएगा, क्लियर। चलिए, तो ये जवाब दिया जा रहा है आप सभी लोगों के द्वारा। यहां पे अगर हम बात करें, ठीक है, अगर हम बात, सोनिया ने क्या बोला, quality measures in specific units, quantitative में देखो होता क्या है, ज्यादा उसमें नहीं जाएंगे, ज्यादा टेक्निकल वर्ड को यूज नहीं करेंगे, ठीक है, बस ध्यान से समझिएगा। अगर हम क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव की बात करें, आरबीआई के टेक्निक की बात करें, जब मॉनेटरी पॉलिसी को मतलब कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है, तो अगर हम क्वांटिटेटिव टेक्निक्स की बात करते हैं, ठीक है, तो क्वांटिटेटिव में ध्यान रखिएगा कि इसके जो जो भी मेजर्स यूज किए जाएंगे वो ओवरऑल इकोनॉमी पे अफेक्ट डालेगा, ठीक है। लेकिन अगर क्वालिटेटिव की बात करें, क्वालिटेटिव टेक्निक जब आरबीआई यूज करेगी तो वो किसी स्पेसिफिक सेक्टर को ही इन्फ्लुएंस करेगा, यही दोनों में अंतर है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम क्वांटिटेटिव में सीआरआर को देखते हैं, एसएलआर को देखते हैं, बैंक रेट को देखते हैं, आपने बैंक रेट को इंक्रीज डिक्रीज कर दिया तो सारी इकोनॉमी की इस पे फर्क पड़ेगा, ठीक है। लेकिन क्वालिटेटिव में हम क्या करेंगे, आप जैसे कैपिटल रेशनिंग की बात करते हो, ठीक है, आप उसकी बात करते हो या क्रेडिट उसकी बात करते हो, तो इसमें क्या होता है, किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर पे, जैसे हम बैंकिंग सॉरी एजुकेशनल सेक्टर की बात कर लें, है ना, या इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की बात कर लें, तो उसकी बात करते हैं। तो क्वालिटेटिव में किसी एक स्पेसिफिक सेक्टर पे फर्क पड़ता है, लेकिन क्वांटिटेटिव में पूरे इकोनॉमी पे ओवरऑल फर्क पड़ता है। और यहाँ पे जो सही जवाब है इस क्वेश्चन का, ये है बी पार्ट। दोनों जो स्टेटमेंट है आपके इनकरेक्ट हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट आपके इनकरेक्ट इसलिए हैं कि जो स्टेटमेंट वन की थ्योरी है, है ना, वो हमारी क्लासिकल बेस्ड थ्योरी है, मॉडर्न बेस्ड थ्योरी बिल्कुल नहीं है। ये हमारी क्लासिकल बेस्ड थ्योरी है, जहां जिनका मेन पॉइंट ऑफ व्यू यही था कि the focus should be on economic growth, clear, economic growth on a priority basis. लेकिन स्टेटमेंट टू जो है आपका ना, ये मॉडर्न थ्योरी है, ना कि क्लासिकल थ्योरी। ये हल्का सा मैंने चेंज इसीलिए किया था कि आपको ये समझ में आ जाए। आप एक बार जो हमने पढ़ाया है उसको देखिएगा तो ये सारी बातें लिखी हुई हैं आपके नोट्स के अंदर, ठीक है ना, समझ में आ गया। चलिए पढ़िएगा जरूर एक बार। चलिए थर्टीन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
इन द, आपको बताने हैं उस स्टेज के नाम, है ना, of product life cycle theory, the mass production begin using standardized techniques, nations with lower labour cost specialize in this labour intensive production. तो आपको ये बताने हैं, आ, आपके ऑप्शन है introduction, growth, maturity and decline. बताएँ, परिचय, विकास, परिपक्वता और गिरावट, ये आपके चार स्टेजेज हैं। तो किस स्टेज के बारे में बात की जा रही है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। एनीवन एल्स, कोई बता पाएगा? फाइनेंशियल मैनेजमेंट की मैंने मैराथन क्लास ली थी सैटरडे को, जिन्होंने भी नहीं देखा था प्लीज देख लिया था, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, काफी लोगों का जो ऑप्शन है वो बी है, सी भी है, क्लियर। चलिए, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा वो है आपका बी पार्ट। हम ग्रोथ स्टेज की बात कर रहे हैं, ठीक है, हम growth stage of product life cycle की बात कर रहे हैं, जहाँ पे ध्यान रखिएगा ग्रोथ स्टेज में ही, है ना, production begins with standardised techniques, ठीक है। स्टैंडर्डाइज्ड टेक्निक, नॉर्मल टेक्निक की बात होती तो हमारी क्या होती, इंट्रोडक्शन की होती। अब इंट्रोडक्शन के बाद बाद हम धीरे धीरे अपने टेक्निक में सुधार लाते हैं, इंप्रूवमेंट कर लेते हैं और धीरे धीरे वो हमारी टेक्निक स्टैंडर्डाइज बन जाती है और स्टैंडर्डाइज टेक्निक हमेशा ग्रोथ में पाई जाती है, ठीक है। और ग्रोथ चूँकि हो रहा है, क्लियर, तो वहाँ पे आपको लेबर कॉस्ट जो है वो कम मिलता है, ठीक है ना। चलिए ध्यान रखिएगा, इसका जो सही ऑप्शन है वो आपका ग्रोथ पार्ट है, clear, B option is your correct option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Countries with abundant of capital should focus on. चलिए बताइए कि अगर प्रचुर पूंजी वाले देशों पर ध्यान देना चाहिए, labour intensive goods, capital intensive goods, distribute between labour and capital intensive goods and importing more machinery. तो आपको बताने हैं सही जवाब क्या होगा। Countries with abundant of capital should focus on, बताएँगे आप सभी लोग।
आराधना, अगर मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स है ना तो उनको भी बोल दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा यूनिट को डिस्कस कर रहा हूं अभी कि जो दोनों के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। चलिए, आदित्य ने सी बताया है, distribute between labour and capital intensive goods. अच्छा, ये आप बता सकते हो ये जो क्वेश्चन है ये किस थ्योरी से रिलेटेड है? अगर हम इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी की बात करें तो ये जो क्वेश्चन है किस थ्योरी से रिलेटेड है, इसके बारे में कोई बता सकता है? I believe कि सारे लोग बता देंगे, right. Economies of scale maturity में होगा, बिल्कुल होगा प्रीति, है ना, बिल्कुल होगा। Anyone? Countries with abundant of capital should focus on, जल्दी से बताना है आप लोगों को। चलिए, अमीना ने क्या बताया सर? फैक्टर इंडोमेंट, है ना। आदित्य ने अपना जो आंसर है वो चेंज कर लिया है। हेकर्स ओहलिन बिल्कुल सही जवाब है। हेकर्स ओहलिन को ही हम फैक्टर इंडोमेंट थ्योरी बोलते हैं और इसका जो सही जवाब है वो आपका बी पार्ट है, बिल्कुल ट्रेड तभी पॉसिबल है, है ना, ठीक है, ध्यान रखिएगा ट्रेड तभी पॉसिबल है अगर हम फैक्टर इंडोमेंट थ्योरी की बात करते हैं, जिसको हम हेकर्स ओहलिन की थ्योरी भी बोलते हैं। और ट्रेड तभी पॉसिबल है मेरे भाई जब, ध्यान रखिएगा, मान लेते हैं कि ए और बी दो कंट्री हैं, ए अगर है लेबर इंटेंसिव कंट्री जहां लेबर बहुत ज्यादा है, और बी है टेक्नो इंटेंसिव कंट्री जहां टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा है, तो ए को लेबर इंटेंसिव प्रोडक्ट को बनाने चाहिए, ठीक है, और बी को टेक्नो इंटेंसिव प्रोडक्ट को बनाने चाहिए और आपस में इन दोनों को एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर लेनी चाहिए। क्लियर? तभी आपका ये ट्रेड पॉसिबल है, ठीक है मेरे दोस्त मेरे भाई, क्लियर है? चलिए next question and last question आज का, which theory considers bullion as a part of the international trade? जल्दी से बताने हैं कौन सा सिद्धांत सर्राफा को अंतरराष्ट्रीय व्यापार का एक भाग मानता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके सेट के एग्जाम में पूछने, पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। काफी सेट के एग्जाम में ये देखने को मिला है क्वेश्चन। आपके ऑप्शन है modern theory of trade, factor equalisation theorem and comparative cost advantage theory and mercantilism. चलिए जल्दी से बताने की कोशिश करिए एंड अभी आप फीडबैक भी दीजिएगा कि सर कैसे क्वेश्चन थे आज के, आपको लोगों को कैसा क्वेश्चन लगा। मैंने क्वेश्चन आप लोगों के अकॉर्डिंग सेट किया था, अच्छे क्वेश्चन सेट किए थे, ठीक है। बिल्कुल फीडबैक दे के वीडियो लाइक कर दीजिएगा जरूर, है ना। तो डी काफी लोगों ने जवाब दिया है और सही जवाब है आपका बिल्कुल डी पार्ट, मर्केंटिलिज्म की बात हो रही है यहाँ पे, हम मर्केंटिलिज्म की बात कर रहे हैं और मर्केंटिलिज्म की जो थ्योरी है ना वो जीरो सम गेम के ऊपर बेस्ड है, ठीक है, जीरो सम गेम के ऊपर बेस्ड है, एक जीतेगा दूसरा हारेगा। क्लियर, सही है, सबका सही है, बिल्कुल सही है। और बिलियन का मतलब ये ही होता है कि जो कंट्री सोने चांदी में ट्रेड करता है। क्लियर, तो ये बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखिएगा। जीरो सम गेम के ऊपर बेस्ड होता है। तो ये रहे आज के मेन इंपॉर्टेंट यूनिट वन के 15 क्वेश्चन। हमने ये चौथा पार्ट है, ध्यान रखिएगा। फर्स्ट सेकंड थर्ड हमने डिस्कस कर लिया है। थर्ड जो पार्ट है ना, वो अभी जो दिसंबर 2023 में बिजनेस एनवायरनमेंट से पूछे गए थे, उस, उससे रिलेटेड क्वेश्चन था, वही वाले क्वेश्चन सारे थे, तो जरूर देखिएगा उसको भी, ठीक है। आज चौथा हो गया हमारा, चार हमने लगभग सिक्सटी क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। क्लियर, सिक्सटी क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया पार्ट वन में, और भी डिस्कस करेंगे, लेकिन एग्जाम के जैसे जैसे धीरे धीरे हम बढ़ते जाएंगे। कल से हमारा सेकंड यूनिट स्टार्ट हो रहा है, इंपॉर्टेंट यूनिट है, सभी लोगों को पता है, बने रहिएगा हमारे साथ। एंड ये आपके हमने हमारा जो टेक्स्ट बुक की टीम है 2.0 कोर्स हमारा लॉन्च हो चुका है, है ना, जिसमें हम बहुत सारे कोर्सेज को प्रोवाइड करा रहे हैं। आराधना, कल जो आपके स्टूडेंट्स होंगे मैनेजमेंट के भी, उनको शेयर कर दीजिएगा, बोलिएगा कि हमने ये मैनेजमेंट के लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा। तो हमारे बहुत सारे लाइव कोर्सेज भी हैं, clear, commerce, geography, Hindi and बहुत सारे हैं, तो आपको जाके इनरोल कर लेना है अगर, ठीक है, अगर आपको ये कोर्स लेना है, अगर आपको UGC NET की तैयारी बहुत ही आसान भाषा में करना है और easy to moderate to hard तक करना है, तो हमारे कोर्स में बिल्कुल इनरोल हो जाइएगा आप लोग, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये हमारी दो मैम हैं, excellent faculty for paper one. Paper one आपको पढ़ना है तो ये मैम जो है प्रीति मैम, तुलिका मैम, जरूर जुड़ जाना है इनके साथ। इनकी भी जो रेगुलर क्लासेज आती है वो यूट्यूब पे दस बजे आती है, मास्टर क्लास पे साढ़े ग्यारह बजे आती है, ठीक है। तो इनको जरूर ज्वाइन करिएगा, ध्यान रखिएगा। तो आज की ये क्लास यही थी, क्लियर। चलिए, तो ध्यान रखिएगा, इसी तरीके से आप अपनी तैयारी को स्टार्ट रखिए एंड हम हैं आपके साथ पूरे UGC NET के जर्नी में। Clear, thank you everyone for joining the session. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहां भी डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए, thank you very much everyone.